हेलो दोस्तों, मैं हूं अपेक्षा और मैं स्वागत करती हूं आपका इस वीडियो सीरीज़ में जिसका नाम है learning the stock market basics. तो आज हम बात करने वाले हैं कि आईपीओ क्या होता है। तो आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन होगा आईपीओ के अराउंड रिवॉल्व करेगा। तो आईपीओ क्या होता है, कंपनी आईपीओ लाती क्यों है, इसमें और कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है जिसका हमें ध्यान रखना होता है, और हम इस आईपीओ में अगर इन्वेस्ट करना चाहते हैं, पैसा डालना चाहते हैं, वो कैसे डालें। तो हम आगे बढ़ते हैं और हमारी गोल की तरफ एक और कदम आगे बढ़ाते हैं जो कि है हमें मार्केट रेडी बनना है, राइट। तो let's get started with this. तो अब आईपीओ मतलब इसका फुल फॉर्म होता है इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। इनिशियल माने फर्स्ट टाइम और पब्लिक ऑफरिंग मतलब जब पब्लिक को हम कुछ ऑफर करते हैं, जनरल पब्लिक आपके और मेरे जैसे। तो जब कोई भी कंपनी फर्स्ट टाइम अपने शेयर्स जो होते हैं वो जनरल पब्लिक को देता है for a certain amount of money, कुछ पैसा लेता है उसके सामने, तब हम उसे कहते हैं आईपीओ, इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग। तो आप सोचोगे कि ये कोई कंपनी क्यों करेगी भला, अगर मैंने और आपने कोई कंपनी स्टार्ट की है, हमारी 50-50% की इक्वल ओनरशिप है उसमें, तो हम अपने शेयर्स किसी और को क्यों देंगे, राइट। तो यही हमें सवाल लाता है हमारे अगले वाले डिस्कशन की तरफ कि ये भला कंपनी करेगी क्यों। तो इसके कुछ रीजंस हैं जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर मैंने चार लिखे हुए हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे। एक तो होता है रेजिंग कैपिटल, पैसा उन्हें रेज करना होता है, उन्हें फंडिंग की ज़रूरत होती है। ये बहुत ही बेसिक बात है कि कोई भी कंपनी जब अपना बिजनेस चला रही है, जब बिजनेस एक्सपांड होता है, बढ़ता है, तब उन्हें पैसे की ज़रूरत होती है। तो पैसे आते कहाँ से हैं? सबसे पहले तो उनके फैमिली मेम्बर्स से या रिलेटिव्स से आएंगे, बट वो एक लिमिटेड अमाउंट ही दे पाएंगे। उसके बाद और पैसों की ज़रूरत होगी तो क्या करेंगे? तो आप कहोगे बैंक जाएंगे, पर बैंक जाएंगे तो वहाँ पर उन्हें वापस इंटरेस्ट पेमेंट करना होता है और बैंक आपको लॉन्ग टर्म के लिए फंडिंग नहीं देता, वो शॉर्ट टर्म के लिए देता है। तो लॉन्ग टर्म फंडिंग के लिए हमें आईपीओ लॉन्च करना पड़ता है कंपनी को, जिससे उन्हें लॉन्ग टर्म के लिए पैसे मिल सके। तो उन्हें ओनरशिप देनी है और पैसे सामने लेने हैं एक्सपांड करने के लिए बिजनेस। दूसरा रीज़न प्रोबेबल होता है कि एग्जिट टू प्रमोटर्स। कभी कभी जो पहले के ओनर्स है, जो पुराने ओनर्स है, उन्हें एग्जिट करना है बिजनेस से, तो वो क्या करेंगे कि उनका जो स्टेक है वो लेकर वो जनरल पब्लिक को देंगे और जनरल पब्लिक से जो पैसा आएगा वो प्रमोटर लेकर कंपनी से निकल जाएगा, उसे एग्जिट मिल जाएगी। ये एक रीज़न होता है। तीसरा रीज़न है ब्रांडिंग एंड लिक्विडिटी। तो कंपनी का ब्रांड सबको पता चल जाता है। जब ये कंपनी लिस्ट होती है स्टॉक एक्सचेंज पर, तो तब सबको कंपनी, अभी जैसे हम बात करते हैं रिलायंस की या टाटा ग्रुप की या आदित्य बिरला ग्रुप की, तो हम सब ने ये नाम सुने हुए हैं और हमें पता है ये कंपनी क्या करती है।
तो क्यों? क्योंकि ये कंपनीज लिस्टेड है, इनके शेयर्स है मार्केट में, लोग इनके बारे में बात करते हैं, तो ये ब्रांडिंग हो जाता है, ब्रांडिंग एक्टिविटी हो जाता है कंपनी के लिए, जिससे उन्हें और ज़्यादा क्लाइंट्स भी मिलते हैं, उनके प्रोडक्ट्स भी बिकते हैं। क्यों? क्योंकि वो लिस्टेड है स्टॉक एक्सचेंज पर। और एक रीज़न जो है वो होता है कि पेइंग ऑफ डेट, कर्जा पे करना। तो कभी कभी कंपनी अगर डेट में है या कर्जा लिया हुआ है वो पे करना है, तो तभी भी कंपनी अपना आईपीओ लाती है, जिससे वो पैसों से वो डेट पे करती है। तो बस इतने ही रीजंस नहीं होते, इसमें और भी रीज़न होते हैं, पर ये मोस्ट ऑफ the times यही रीजंस होते हैं जो मैंने अपनी स्क्रीन पर दिखाए हैं। तो अब हम बात करते हैं कि हमें पता चल गया आईपीओ क्या होता है, वो क्यों लाते हैं। पर अब हम बात करेंगे कि ये हमें अगर इन्वेस्ट करना है किसी आईपीओ में, मुझे अगर किसी कंपनी के शेयर्स लेने हैं तो मैं कैसे करूँ, how do I invest in an IPO। तो ये सवाल का जवाब देने से पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि हमें कभी भी कोई आईपीओ आता है तो कुछ चीज़ें और होती है जो ध्यान में रखनी होती है, कुछ चीज़ें कंसिडर करनी होती हैं। तो ये कौन सी हुई कि अगर कोई कंपनी में हमें इन्वेस्ट करना है तो सबसे पहले हम सोचेंगे कि मैं इस कंपनी में इन्वेस्ट क्यों करूँ, ये कंपनी करता क्या है, ये वर्थ है क्या इन्वेस्टमेंट के या नहीं। तो ये सारे सवालों के जवाब हमें ये डॉक्यूमेंट देगा। इस डॉक्यूमेंट का नाम होता है drhp, जिसे कहते हैं ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस। तो जब भी कंपनी को अपने आप को लिस्ट करना होता है स्टॉक एक्सचेंज पर, तो उन्हें ये डॉक्यूमेंट बनाना पड़ता है जो कि उन्हें स्टॉक एक्सचेंज को देना है और सेबी को देना होता है। सेबी मतलब Securities and Exchange Board of India, जो हमारा रेगुलेटरी अथॉरिटी है पूरे फाइनेंशियल मार्केट का। तो ये डॉक्यूमेंट में सारे डिटेल्स होते हैं कंपनी के बारे में, कंपनी का पूरा स्टोरी होगा, फाइनेंशियल्स होंगे, कितना कमाती है कितना नहीं, पूरे 5 साल का हिस्ट्री होगा कंपनी का, साथ ही साथ रिस्क जो इन्वॉल्व है इस आईपीओ में वो होगा, कंपनी का लॉन्ग टर्म प्लान होगा, प्लस इम्पॉर्टेंटली ये कंपनी पैसे हमसे ले क्यों रही है, इसका रीज़न क्या है वो दिया रहेगा। तो ये जब कंपनी ये सारे डॉक्यूमेंट जमा करती है और जब परफेक्टली ये सब हो जाता है, नॉर्म्स वो सारे फुलफिल करती है, उसके बाद ही उसे कंपनी को लिस्ट करने का सेबी या समझो कंपनीज एक्ट है वो उन्हें परमिशन देता है। तो हमें ये डॉक्यूमेंट स्टडी करना होता है, हमें ये डॉक्यूमेंट देखना होता है ताकि हम समझ सके कि ये कंपनी करने क्या वाली है इन पैसों से और ये कंपनी करती क्या आ रही है। ठीक है, तो ये हो गया drhp की बात। तो और एक बात मैं यहाँ पर बता दूं कि drhp होता है ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस। तो ये ड्राफ्ट होता है पहले तो जब कंपनी बनाती है उसे ड्राफ्ट कहते हैं। उसके बाद में जब सेबी और स्टॉक एक्सचेंज जो है ये इसको अप्रूव करते हैं, जब थप्पा मारते हैं कि ठीक है अब आप ला सकते हो आपका आईपीओ, आपका ड्राफ्ट रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस बराबर है, तो इसमें से ड्राफ्ट हट जाता है और सिर्फ rhp बचता है, रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस। क्योंकि अगर कोई ड्राफ्ट में प्रॉब्लम है तो बोलते हैं कि इसमें प्रॉब्लम है, आप कुछ चेंजेस कर दीजिए, तो चेंजेस के बाद वो बन जाता है रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस, जो कि यूजुअली हम रिफर करते हैं रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस। तो अभी हमें इतना पता चल गया है कि आईपीओ होता क्या है और हमें क्या रिफर करना है आईपीओ जब आता है तब। तो अब बात करते हैं कि हम कैसे आईपीओ में इन्वेस्ट कर सकेंगे। तो अब हमें क्या करना होता है जब आईपीओ में इन्वेस्ट करना है, हमारे पास बैंक डीमैट अकाउंट होना ज़रूरी है। तो डीमैट अकाउंट हमारे बैंक अकाउंट की तरह ही होता है, जैसे हमने ऑलरेडी बात की है, जहाँ पर हमारे शेयर्स होते हैं। तो अगर आपके पास डीमैट अकाउंट है तो आप या तो ऑनलाइन फॉर्म भर के डायरेक्टली आईपीओ में अप्लाई कर सकते हो, या तो फिर आप ऑफलाइन आपके ब्रोकर से एक फॉर्म ले सकते हो, उसे फिल कर सकते हो और अप्लाई कर सकते हो। तो इसमें भी ऐसा होता है कि 3 दिन के लिए कोई भी आईपीओ खुला रहता है यूजुअली, तो उन 3 दिनों में ही आपको उस आईपीओ के लिए अप्लाई करना है। और साथ ही साथ अगर समझो कि आप 50,000 डालना चाहते हो किसी आईपीओ में, तो आपके उतने दिन के लिए वो पैसे ब्लॉक हो जाते हैं बैंक अकाउंट में, तो नेसेसरी है कि आपके बैंक अकाउंट में उतने पैसे हो, फिर ही आप उस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। और इसमें और एक चीज़ है कि एक चीज़ होती है जिसे कहते हैं प्राइस बैंड। तो ये प्राइस बैंड क्या होता है कि कंपनी कितने रुपए पर वो आईपीओ ला रही है, एक शेयर वो कितने रुपए पर दे रही है। तो ये बैंड होता है, मतलब ये बैंड हो सकता है 500 से 510 का। तो इसमें आपको बिड डालनी है कि आप अपर प्राइस बैंड पे डालोगे या लोअर प्राइस बैंड पे। तो जब आप फॉर्म भरोगे तब आपको ये चीज़ ध्यान में रखनी है। तो I hope कि आईपीओ के रिलेटेड आपकी जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो चुका है। आपको पता है कि जब कंपनी को पब्लिक को, जनरल पब्लिक को उनके शेयर्स देने हैं कुछ रीजंस के लिए, तब वो अपना आईपीओ लाती है और वो कैसे लाती है, उसका प्रोसेस क्या होता है। तो अभी आपको इसके बारे में और कोई भी डाउट होगा, क्वेरी होगी, तो आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन में बताइएगा और हम और इस तरह के वीडियोस लाते रहेंगे। और अभी हम बहुत ही बेसिक वीडियोस ला रहे हैं, जैसे जैसे हम और वीडियोस लाएंगे तो हमारा लेवल और बढ़ते जाएगा, उसके हिसाब से हम और टॉपिक्स के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो thank you so much friends, comments में बताइए कैसा लगा और क्वेरीज रहेगा तो ज़रूर पूछिए।